ना कहते है दें अक서 रहें, को अ हमकी के कमा 2 दूす Beckham कोश़ के लुठ कुछ ये कुछ सुपर्येदो कुछ सुपर्य, का सुर्ण का कि यह दूल सुपर्दाए Ear yorg तर यहारो हुए स्यनू शाथ दो ना समाधिक्व को, चलो, चलो कर दो कि ताइम पास के लिए तुम्हें यहीं स्कूल मिला था क्या सनी यह न पुलिस का लफड़ा है न रूम का भाड़ा फूल इंग जॉय तुम लोग शबाब पे दें दो और अपन लोग शराब पे चलो जा के मज़ा करते हैं यहां बेटे क्या चलेगा अचाओ मेरे चान अच्छा शराफत मुझे बाद बता बोलना रात का घना साया है शीतल चान की काया है इतना परसीना क्यूं आया है कुछ समय नहीं आया है काने दर लाना आप अब जब पीते हैं तो जुमते हैं अब जाके शराब उस पेड़ को फिला फिर वो भी जुमेगा फिर हावा चलेगी पसीना गूम ले लगेगा देखो बाई यह दारू बड़ी मुश्किल से ब्लैक में लेकर आए तो पीने के बाद अच्छी हवा देना ठीक है आजरा एक देखो एक यह प्प्वा प्ला रिला जोने मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए भाई क्या है रे पूरा बाटली उसको चणा दिया पर वो तो जूमा ही नहीं आईसे काईसे भाई ये बकड दारू के साथ बियर दोनों को मस्त मिक्स कर डल पेड कुदी जूमने लगेगा जा अरे शक्मा क्यों रही है अधी मस्त एसी के जाएसे हवा पेखना अब तु जरूर खुमेगा एक दूनी दो दो दूनी चार अब सोनू शेरा पिलाई पीयर पिलाई दोनों इतना प्यार से पिलाया फिर भी सिदे का सिदे खड़ाई मेरे बो मेरे जो आह बोरत ए स्याथ अरे को भूनी पूनी खर स्ट 화ल ओर ठूनी खर स्ट पाया जाब भागे नहीं दो मिनट चांती से नहीं बैठने थेते हैं अभी आए डाले अरे क्या हुआ तुम बेवडों को हाँ कि अहन एहां कि अनलिफ sound एलाएई वर गड़े एखो क्या है थाख्का क्यूं दे रही है प्सक्सकराणिक है रुखा करे आरे अश्ते रख्षानू आए़ attract mycket जल प्या।जाइ अए़... आए़ण आए़ब चैस पलाए़ पहाए़ kayक्षण आए़ख़ँ!! अए़छ।My condition Chocolate stra valuable CN which biggestAME एज़भand आँ़खेड़ऺ़ about 1den को सबस्टेर एक बही ने बाहा हुआ बाह प्रेट कितनी भयानक बद्बू है कोई अंदर जाकर देखो आखिर सड़ क्या रहा है जो अंदर गया वो कभी बाहर नहीं आएगा जल्दी से कोई कुछ करो मुझे बड़ी जोर से आ रही है जोर से आई है तो तुम ही चले जाओ किसी आदमी को ही अंदर जाना चाहिए हाँ और तो ने मर्दों को सिर्फ टॉयलेट की ही लाइन में आगे रखा है तीचर तुम साथ चलो तो टॉयलेट क्या जहन्नूम भी चला जाओं ओहो इस टॉयलेट से ज्यादा बद्बू तो तुम्हारे मूँसे आ रही है दूर आटो यहां से अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है इस प्रॉब्लम की सल्यूशन आ गई है कौन है वो वही मरेली नाक वाली जयत्ती टीचर जनम सही वो किसी भी चीज को सूंग नहीं पाती वही चुटकारा देगी वरना आप से पहले आपकी नाक की रिटार्मेंट हो जाएगी सर सब ऐसे टॉइलेट के बाहर क्यों खड़े हैं अंदर से बड़ी तेज बगबु आ रही है और यहां किसी में भी चेक करने की हिम्मत नहीं है अब तुम तो सूंग नहीं सकती इसलिए राज दूद बनकर अंदर जाओ और शांती दूद की तरह बाहरा कर बताओ जरूर इस चर्वी की दुकान ने मेरे बारे में सबको बता दिया ऐसे तो मैं देख लूँगी ठीक है सर मैं अंदर जाकर देख लेती हूं हाँ ठीक है क्या कर रहे हो बेटी तुमने इसे बच्चे की तरह क्यों उठा रखा है यह तो कुद्रत का हिस्सा है ना अरे मैं कॉर्परेशन वालों को फोन करता ना वो इसे यहां से ले जाते रहने दीजे ना वो आएंगे और इसे किसी कच्रे के धेर पर जाकर भेग देंगे मैं जल्दी करो यह मरेली नाक वाली ही कुद्टे को ठिकाने लगा सकती थी वरना हम तो जिन्दा कुद्टे को भी हाथ लगाने से डरते हैं सही बोला अगर मैंने दुबारा इस धर्दी पर जन्म लिया तो मुझे तुम्हारे जैसी बनकर ही पैदा होना है मेरे दोस्त क्योंकि तुम्हारी तरह मुझे भी सुने के जबरदस शक्ति चाहिए रोज जिस दुख से मुझे गुजरना पड़ता है उससे सिर्फ मैं ही समझ सकती हूँ लोगों का फ्यूचर हातों की लकीरों में नहीं मेरे पोपण की चोंच में बंद है अभी अपनी चोंच से तुम्हारा भाग्य बताएगा चलो आजाद मिठू इसका भाग्य बताओ शर्मा क्यों रहे हो बहाराओ चलो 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 उठाओ तुम्हें भूस खाने की आदत हो अपनी आखों से देख लो कुबेर स्वेम पधा रहे हैं अब जो भी काम करोगे उसमें भाग्य तुम्हारा पूरा असा देगा अभी चाहे आटो के पैसे ना हो पर भाग्य खुलेगा तुम बेंस कार में सिग्नलों को तोड़ते हुए दूर तक चले जाओगे समझ गए जाओ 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 अंदक्षिना तो दो एलीजे नमस्ते बेटी आपके चार्जिस क्या है खाली बीस रुपए और मिठु का प्राइस तोटे की क्या कीमत है क्या बोली मिठु बिकाओ नहीं है बता वर्ना तेरे कपड़े बिकवा दूंगी क्या समझते हो पैस तो अगर तुम खुद कुछ करोगे तो अपनी फैमिली के लिए पतानी क्या कर सकते हो इसे खुली हवा में छोड़ने के बजाए तुमने इसे पिंजरे में बंद करके रखा हुआ है इस बिचारे को अपना तो फ्यूचर कुछ पता नहीं है कि तुम्हारे जैसे करना तुम्हें पैसे ही चाहिए ना क्या चाहिए तुम कमाल हो सच में बड़ी प्यारी हो बलकि सिर्फ तुम ही नहीं तुम्हारी सोच भी बहुत प्यारी है हां जानता हूं किसी अजनभी को ऐसे सड़क की भीच तारीफ करना अजीब तो है शायद घलत भी हो पर अपने जजबाट चिपाना भी तो घलत है मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूं क्या तो मुझसे शादी करूगी तुम तो कुछ कहीं ने रही हो मैंने कुछ गलत कहा तो सौरी हां गलत ही तो है किसी दो बच्चे की मां से यूँ सड़क पर चाटिंग करके सेटिंग करना गलत है रुको मम्मी आ रही है मेरे चैसी हाउस वाइफ सर्फ सबजी खरीदने और बच्चों को स्कूल लेने चोड़ने के लिए घर से निकलती है अब तो मैं ऐसे रोक कर मेरी यह आजादे भी छीनना चाहते हो रुको रुको आज तो बहुत ड्रामा हो गया बाबा काम खतम कर गए मैं घर वापस आ रही थी एक बिवकूफ अचानक मेरे पीछा करने लगा मुझे शक हुआ मैं मुड़ी तो देखा कि वो ठीक मेरे पीछे खड़ा हुआ था अच्छा और फिर बस दो मिनिट बात करके वो सी थे मुझ से शादी करने की बात करने लगा बाबा अरे सुनते ही मेरे तो होश उड़ गए मुझे तो लगा कहीं ये गवार मंगल सूतर जीब में रखकर ना लाया हो पर मैं हूँ तो आपका ही हूँ पता है मैंने क्या किया बता मैंने उसे कहा कि भाई साहब मैं पहले सी शादी शु तिव्या, वहाँ बैंच पर यही मम्मी मिली थी ना? हाँ माँ अरे बापरे, लगता है गई भैस पानी में तुने जो कुछ भी कहा सब जूट का पर मैंने इससे सब कुछ सच कहा है मैंने तो इससे अपना दावाद मान भी लिया इसका नाम है जगन मेरा दोस्त है और इसका दिल सोने का है बचपन से गुरुकुल में हम साथ ही पले बढ़े हमारी अपनी कोई फैमिली नहीं इसका मैं हूँ और मेरा ये है अगर आप चाहें तो रिष्टे की बात आगे बढ़ाते हैं हाँ हाँ, बिलकुल बढ़ाते इक ही बार मिलके आप फैसला कैसे कर सकते हैं तुम शायद गलत समझ रही हो मुझे तो पहली नजर में ही प्यार हो गया था पर बिना तुम्हारी रजामंदी के शादी के बारे में सोचना भी बहुत बड़ी बेवकुफी होगी इसलिए मैं तुम से अकेले में बात करना चाहता था बाबा मैं ऐसे अकेले में बात करना चाहती हूँ हाँ हाँ, बिलकुल बात करो मैंने तो इससे घंटा भर बात की भाई मुझे तो लड़का अच्छा लगा आज तक जितने भी लड़के तुम्हें देखने आये, तुमने सब को खरी कोटी सुना दिया, फर ये उन जमूरों जैसा नहीं है, जाओ, उपर जाके बात कर लो, जाओ बेटा मुझे शादी करके घर बसाने में कोई इंट्रेस्ट नहीं क्यों? जहां तक बाबा का सवाल है, मेरी शादी उनका सबसे बड़ा सपना है, पर मुझे लगते हैं, मुझे कभी भूल कर भी शादी नहीं करनी चाहिए तुमारी सुने की प्राब्लम के बारे में जानता हूं, पर ये प्राब्लम इतनी भी बड़ी नहीं कि तुम किसी को शादी सही इंकार कर दो प्राब्लम तो तब होगी जब मैं तुमसे शादी करूँगी मुझे पत्नी बनाकर कदम कदम पर तुम्हें मुश्किलें जेलनी पड़ेंगी शुरू-शुरू में तुम्हें शाद साब अच्छा लगे, पर जिन्दीगी बर जेल पाओगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है पत्नी का मतलब सुक्तुक बाटने वाली, ना कि जिन्दीगी भर का बोज और इसके लावा एक बार फिर मैं किसी अपने के मौत की वज़ा नहीं बनना चाहती मा मा के सैंडल्स गाइब है, मतलब आज भी सबजी लेने मार्किट गई है चलो अच्छा हुआ, आज मैं गाने सुनते हुए दांस करूंगी अरे यार, लाइट चली गई, इस लाइट को भी अभी जाना था क्या? नो प्रॉब्लिम, वाक मैन तो है जोती, स्कूल से वापस आ गई, बागल लड़की माँ, क्या हुआ, माँ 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 मेरी बचा से माँ चली गए और मुझे पता तक नहीं चला जो भी मेरे साथ रहेगा उसकी जान पर खत्रा मंडराता रहेगा इसलिए मैंने लोगों की भलाई को ही अपनी जिन्दगी बना लिया है अब हर कोई मदर टेरीसा तो नहीं बन सकता लेकिन उनके बताए रास्ते पर तो चल सकता है और भलाई के रास्ते पर चलने के लिए मैं हर बार अपने पती से परमिशन बिलकुल नहीं मागना चाहती मैं सिर्फ अपने पती का घर संभालने में जिन्दगी नहीं बिता सकती एक मिनट तुम्हारी शादी ना करने की वज़ा क्या है तुम्हारा कुछ न सूंपा न या लोगों की भलाई में तमाम जिन्दगी गुज़ारना एक बर फिर से कहता हूं मैं तुम्हें बेगा चाहता हूं और फिलाल तुम्हारे जिन्दगी में बहुत कन्फूशन है इस ओके जब ये कन्फूशन दूर हो जाएगी मैं तुम्हारे सबनों में आने लगूँगा और जब आने लगूँ तो बाबा के हाथ मेसेज भीचवा देना फिर मिलेंगे एक और बात देख लेना एक दिन तक्दीर हम दोनों को मिलाईगी ज़रूट जब बाएगा छलो भाएग तो क्या पढ़ाया टीचर ने सोना था अपसराइग दिल से सोचती हैं आज देख भी लिया पर वह मेरी होके रहेगी येश कोई पसंद्ध आई है पाइग पाइग अज़रूएग पाइग हाई जयोती तुम्हारी मर्जी के बिना तुम्हारा पीछा करना घलत है उसके लिए अब तुम्हे फोटो जितनी पसंद आई गई हैं तो ये घलत ही मैं बार बार दोहराने को तैयार हूँ हलो एथर उधर क्या देख रही हो मैंने सोच लिया है शादी तो तुमसे ही करूँगा मैं अपनी पूरी जिन्दगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताऊँगा तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया न तो कसम खाके कहता हूँ देवदास बन जाऊँगा मैंने तो बोल दिया अब तुम्हारी मरसी पापा मोल रहा हूँ दमाज जी ने एक वीडियो भेजी देखी कैसी लेगी वो एक तब हीरो लगता है पूरे शराबी है आप जितना पीनट पियो ठीक है ठीक है ठीक है तुम्हसे बात पस करना आओ बेटी साथ सप्ता पूरे हो गया न कार्थिक पूर्णिमा के दिन तुम्हारा व्रत भी पूरा हो गया देवी मा तुम्हारी सारी मनो कामना जरूर पूरी करेंगी ये लो थांक्यू दिदी सभलके जाना कि देवी मा इस उम्र में लड़किया अपने लिए अच्छा वर मांगती है पर मैं चाहते हूं कि मेरी शादी ही ना हूं मैं नहीं जाते कि मेरी वजह से कभी किसी को कोई कश्ट हो प्लीज किसी तरह बाबा का मन बदल दीजे और जगन का भी जो हर जगा पर जाएं के तरह मेरा पीछा करता है प्लीज अरे वह देपूस के साड़ी जल रही है अरे में पी इसमाल साड़ी देखो अरे बेटा कबसे मैं चिल्दा रही थी कि तुम्हारी साड़ी में आग लगी है तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा था क्या शोर शरावे में कुछ सुनाई नहीं दिया होगा इन्हें सुनाई नहीं दिया लेकिन साड़ी में आग लगने की बास तो आई होगी हर जगा तो दिये जल रहे हैं इसलिए शायद ध्यान नहीं गया होगा चलो जाने दो इस लड़के के रूप में आकर स्वैम बोले नाथ ने तुम्हें बचाया है नहीं तो अनर्थ हो जाता कम से कम अब तो समझ जाओ जोती तुम्हें भी कोई ख्याल रखने वाला चाहिए इसलिए नहीं बोल रहा हूं क्योंकि मैंने तुम्हारी जान बचाई है मैं चाहता हूं तुम खुद अपनी हिफाज़त कर पाओ आगे जो तुम्हारी मर्जी वैसे तो स्कूल के अंदर भी साफसुत्रा टॉयलेट बना हुआ है लेकिन खुले में पेड़ के नीचे थंडी हवा में सौच करने का मज़ा कुछ और ही है कितना मज़ा रहा है जोरे बारे हुआ कि अरे चूबो जा हलका ओने के टाइम पे काई को डिस्टप कर रहे है चूप चूप हुआ है अज में इस पेड़ को इतना पारी दुखा कि हरा बढ़ा हो जाएगा मर गये उपर से पसी ना चूट रहा और ये बन भी बन भी बन भी जाए हुआ हाँ कि नहीं हो रहा है यह कैसी बाया है बागो बागो यह यह रायता किसने भालाया बोलो मुह में दही है क्या सज बोल दिया तो इनकी भी मेरी तरह पैंड की लिए हो जाएगी अरे तुम ही कुछ बोल दो मैंने सारा सामान उतरवाकर रूम बन करके रूम की चाबी इन्हें दे दी थी सर हाँ दी थी ना मैंने चाबी आपके कमरे में रख दी थी तो फेर यह कैसे हुआ अगर चोर घुस तुन हो जाते हो तुमारी कम्प्लेंट सुन सुनके मेरे कान पक गए है सबसे सचे इनसान शराबी होते हैं साब अगर डियो साब यहां इंस्पेक्शन के लिए आ गए तो क्या जवाब दूगा उन्हें और कोई रास्ता नहीं है ध्यान से सुनो जब तक कैंटीन का स्टॉ देवाद छोड़ो पता नहीं यह भूत अब किसका बैंड बजाएगा प्लेट ठीक से पकड़ो बिटा अब तुम आज दीजी यहां जितने भी टीचर हैं सब अपने अपने घर का खाना खाते हैं और तुम बच्चों के साथ बैठ कर वही खाना खाती हूं जो बच्चे खाते हैं थांक्यू बहुत अच्छा लगता है मोसी अंडा दो जानती तुम्हें तो दो अंडे भी कम पड़ेंगे चलो शुरू हो जाओ टीचर पहले खुद खाती है उसके बाद बच्चों को खाने देती है टीचर आपको अंडा पसंद नहीं है ना तो यह भी तुम्हीं खालो थैंक्यू वैसे एक बात बताओ तुम्हें सब अंडा अब मैं बहुत प्रोटीन खाता हूं ताकि मेरे बच्चे भी ताकत्वर हो पीचर इसे बूचे सब भुकड संधिया क्यों बलाते रेते हैं तुम्हें सब भुकड क्यों कहते हैं क्योंकि मैं रोज 3-3 तिफिन भर कर चावल ले जाती हूं इस वाले टिफिन को मैं अभी ख इसमें पानी डालकर रखूंगी और सुबह ना धोकर नाश्ते में खाऊंगी मेरे पापा नहीं है हमारे सर पर पांच लाग का कर्जा है हम खाने का पैसा बचाते हैं ताकि ये कर्जा जल्दी खत्म हो जाए टीचर स्कूल का खाना नहीं होता तो हम कुछ नहीं कर पाते अपनी मा को आज किसी होटल में खाना खिलाना आप तो मेरी टीचर है ना मैं आपसे पैसे नहीं ले सकती और आज के बाद कोई भी एक दूसरे को ऐसे नामों से नहीं पुकारेगा तुम्हारा नम बिट्टू है और तुम्हारा नम संध्या है ठीक है ओके टीचर टीचर प्रिंस्पल साब आपको बुला रहे हैं तुम चलो मैं आती हूं मैं कम इन सार कम इन प्लीज आओ आओ जोती बेटा अगले हफ़ते एक्जाम्स हैं तो हमें क्वेश्चन पेपर तयार करने होगे अब अगर ये काम मैंने किसी और को सौपा तो काम पू किसी और को अब एक ये जो खाओ तो किसी और करने जएश्या करति होती किसी और करते हैं किसी और मैं आप अगले हैं किसी और काम मैं वाले हैं हुआ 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 है लगता है मेरी पैंट फिर से की लिए होगी नौकरी से जदा मुझे अपनी जान प्यारी है नौदो क्या रहा हो जा पापा कर लगता है प्रिए ल हमख़ैं बच्चों, मैं अपनी आँखें बंद करने वाली हूँ जो बच्चे नहाए नहीं है या जिनकी यूनिफॉर्म गंदी है सब अपनी अपनी सीट पर खड़े हो जाओ तुम सब कि सब नहाए नहीं और क्यों? मिस, बताओ मैं बताओ, मेरी मम्मी आपकी बारे में क्या कहती है उस खराबनाख वाली टीचर को कुछ नहीं बता चलेगा मेरी माँ आपकी बारे में क्या बोली पता है प्लीज, अब मुझे और कुछ नहीं सुनना आज मैं तुम लोगों को यहां नहीं पढ़ाऊंगी, ग्राउंड में पढ़ाऊंगी ये! बापरे, आज तो बाल-बाल बच करे अज पढ़ाऊंगी अज लूढ़ाएं आज पढ़ाएंग। सस्तिर के पढ़ाईंगी चृछो, तो कि भ지 अचे जो गई औो बंगः जा कि भुछो किवि जो बंगांए कि भी हो. तो कि भी जो कि गधनाह ज़ू जो Кाह जब चो कि फhos कि भी जजने कि जब हो, कि ब्युश्कडब्सितàiस जब हो. इस साइच से ट्रेडर्स और कंस्रुक्शन वोकर्स यूनियन के लीडर मिस्टर चद्दा की डेद बोड़ी मिली है, मौत की वज़ा अब तक साफ नहीं हो पाई है, पुलिस की टीम अपनी तरफ से मामले की गहराई से जाच कर रही है, सेंट्रल हेल्प मिनिस्टर का काफला कभी भी यहां पहुच सकता है, बताये जा रहा है दोरों करीबी दोस्त थे जाइट सर सर, मिस्टर चडड़ा आपके बड़े ही करीबी दोस्त है, उन्हें माने से किसी को क्या फाइदा हो सकता है, क्या का रही हो, फाल तुका सवाल मत बूछो, जाओ यहां से सर, सबसे पूछताज जारी है, यहां काम करने वाले मिस्टरी राम सिंग ने सबसे पहले लाश देखी था, हमने सारे वरकर्स को यहां बुला लिया है और एक-एक करके पूछताज कर रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है उनकी मौत कोई हासा है या फिर मर्डर, तफिश जारी है बड़ा घूर घूर पर देख रहा है, जिनोंने वोट दिया उनने तो पलट के देखता भी नहीं, इसकी डर से फटी हुई आँखे देख रहे हो तुम, इन आखों में मौत का डर नहीं है, यह आँखे कातिल के डर से फटी हुई है, यह गैरेंटिट मुर्डर है, सर यह कि मुझे फर्क नहीं पड़ता, जो कोई भी था, बारा घंटे के अंदर मेरे ऑफिस में होना चाहिए उसे, मंतरी जी पाचु कक्षा फेल है, तुमने पढ़ लिख क्या उख़ लिया, निवाओ अपनी ड्यूटी, बारा घंटे हो गये हैं, सर, बताइए अब क्या करना है, बाई जो हमेशा करते हैं, आस-पास कि सारी CCTV फुटेज चेक करो, क्या कर रहे हो, फोकस करो जार, गंट्रोल सेंटर, मिनिस्टर के घर पे, एक बार और काई है, सर, चेक कर लिया, कोई फुटेज नहीं है, क्या, नौर्ट साउथ में भी कोई फुटेज नहीं है, सर, बार कोई पुटेज नहीं है यह, जो मिने सिक र inmoks फुटेज आए, टुटेज एँ Somet Τरीम इंस ज्सके प्रिएव कर मैं में चेँ एक सेंजिए विहरें विज़ेब के पुटेदा यह, भार के घार्णाशना वे लिग प्याशनाब के, हम बारने仔, कर दूए़े हमिध के मेरे भाईया की मौत कैसे हुई पहले भाईया योगा कर रहे थे थोड़ी देर पुजा पाठ किया फिर किसे ने मार दिया पोस्ट मॉटम के मुताविक रुद्राक्ष माला की वज़े से इन की मौत हुई है बाहर से किसी के आने या जाने का कोई सुबूत नहीं मिला सीसी टीवी फुटेज में भी आपके भाईया और चड़ा जी की मौत के दस मिनिट से पहले से सारी फुटेज पूरी तरह से बरबाद हुई है इस खून और उस खून के बीच कोई ना कोई कनेक्शन है मैं खुद कई बार से चेक कर चुका हूँ किसी तरह का कोई सुबूत नहीं है पॉसिबल नहीं है भाई फोटो निकाल लिए ये लिजे फोटो देखिए ये तो किसी हाथी का पैर लग रहे हैं ये कैसे बच गाते रहे से मैं अभी फोरंसिक वाले को बलाएं जल्दी से बुला कितना konfusion है बड़ा ही rare केस है ये पैर का निशान हच से ज्यादा भारी है ना ये किसी आदमी का लगता है ना औरत का खुलके बोलना जब भी कोई आदमी चलता है भले ही वो 35 किलो का क्यों नहो निशान गहरा बनेगा और आरत होगी तो 85 किलो की क्यों नहो निशान हलका ही बनेगा पर इस निशान में आदमी और आरत दोरू का असर दिख रहा है मतलब किसी किनर का काम है बढ़िया सवाल करेक्ट जवाब देने के लिए मुझे इस पैर के निशान को चेक करना होगा माइक्रो मिलीमीटर रेंज की अक्यूरसी पर फिर सारे फैक्स को मिलाकर चारों तरफ की डेंसिटी पर गौर करने के बाद ही कुछ बता पाऊंगा तो इ जिन पहले मेरा भाई सिंदा था अब मर चुका है काम अभी चालो कर अव स्वीट थैंक्स अपी टीचस जै थैंक्यू तक्दीर कहा था न मेन हमें ज़रूर मिलवाईगी तक्दीर कॉफी विदाप शुकर यह मत सोचना मैं कॉफी पिलाकर भगभग सुनातर हूंगा मेरे माबाप के मरने का मैंने कभी अफसोस नहीं किया क्योंकि मैंने कभी उने देखा ही नहीं पर मैंने तुम्हें तो देखा है, और अगर तुम मेरी जिन्दगी में नहीं आई ना, तो बहुत ज्यादा अफसौस होगा, कहना चोती, मैंने जिन्दगी में बहुत दुख देखे, अब सुक चाहिए, और तुम मिल गई तो, खमी पूरी हो जाएगी, अच्छा वैसे वो तुम्हारे सुंहने की प्रोब्लम तो सौल हो ही चुकी है, तो मेरे दिल की प्रोब्लम भी सौल कर दो, मैं इंदजार करूंगा, जब भी जवाब देना हो, कॉल कर लेना मुशे, भाइ अरे बापरे, सपना था, मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ, देख लेना एक दिन तक्दीर हम दोनों को मिलाईगी जरूर, बाबा मैं अपनी फ्रेंड की शादी में जा रहे हूँ, खाना खा करी आऊँगी, बाइ, जोती बटा, तेरी फ्रेंड्स तेरी शादी में कब आएंगी, ये तो अब आप ही डिसाइड करेंगे ना बाबा, अरे मतब तु तैयार है, हाँ बाबा, चितने में लड़के मुझे यहाँ देखने आये, सब ने सिर्फ और सिर्फ मेरी कमजोरी ही देखी, और कुछ के नजर सिर्फ हमारी इस छोटी सी जमीन जैदाद पर थी, पर जगन वैसा बिल्कुल नहीं है बाबा, उसे पता था ये फैसला आसान नहीं है, पर उसने मुझे पूरा बक्त दिया, वाह, बतल तुम तयारे, बहुत बड़िया मेटा, मैच तयारी करता हूं, देख लेना, तयारी मेटी, भाद अच्छी, अरव वाह, बला आग याँ, फुट्प्रिंट के डेंसिटी से पता चलता है, कि कातिल कोई किन्नर ही है, सर, आपने बिल्कुछ सही कहा, ये एक लड़की का ही बाल है, मुझहे ये सब मत बता, उसका नाम बता, कैसे दिखती है, कहां रहती है, इस बाल की मदद से हम उस तक पहुंच सकते हैं या नहीं, एंपॉसिबल है, सर, इंडिया में ऐसा सिस्टम है ही नहीं, इंडिया क्या, कहीं भी मुमकिन नहीं है, मुमकिन है, सर, कैसे मुम्किन है दुनिया में पहली बात तीन साल पहले किसी ने ये आविशकार किया था इन लोगों को information artist कहते हैं ये मुझरिम की इस्तमाल की हुई चीज से उसका हुलिया पता लगा सकते हैं ये टेक्निक कभी फेल नहीं हुई कैसे लोग जिस टिगरेट को पीकर फेक देते हैं उससे जिस चुणगम को खा कर थोक देते हैं उससे डिने टेस्ट के इस्तमाल से उस इंसान का चेहरा बना सकते हैं एकदम सेम टू सेम ऐसे आर्टिस कहां मिलते हैं अमेरिका में अमरीकियों का दिमाग काफी तेज है यह आविशकार इंडियन नहीं किया है प्लीज कम प्लीज कम यह दुम्हें पूरा यकीन है यह बाल इसी लड़की का है येस अफकॉस, हंड़िद पसेंट इसका फोटो निकाल और आधार काड़ के डेटा से म्याच कर और घसीट ते उए लेया काम हो जाएगा भाई काम हो जाएगा भाई जिनको मारा उनसे तेरी दुस्मनी के थी, क्यों मारा उनको, चल बता मुझे कुछ नहीं पता, मैं सिर्फ एक टीचर हूँ मैं तो कीड़े मकोड़ों तक को नहीं मारती, एक हिंसान को कैसे बारूगी यहां तेरी क्लास चल रही है क्या मैं जानता हूं तू नहीं मारा उन्हें मेरे पास सारे सभूत हैं जली से बोल क्यों मारा उन्हें मुझे कुछ नहीं पता तुम सब मुझे मारना चाहते हो तो मार डालो पर सच में मैंने कुछ नहीं किया मैंने किसी का खूर नहीं किया मैं सब आप नहीं कर सकती हुदे किसी और नहीं मारा होगा है एबेबी हमारे सामने अक्टिंग निखाएगी हम प्यार से पूछेंगे तो घुमाएगी हम सब मिल के तुझे इतना प्यार देंगे कि तेरा मुझ अपने आप ही खुल जाएगा कर दो कि अपना उस तरफ नहीं उस तरफ नहीं उस टरफ बेपए अपनी साड़ी तो ले ले अपनी अपनी के सब्सक्राइब उसी तुमिल गई इधर इसी है कुछ के सब्सक्राइब लुक्त जारहे थी यह किजी औल Comma कि लुघे हुआ ही है कि अ कि आर कि ए ए लाग कि ए ए कर वाय बुल कि यह वह पता नहीं भाई वो तो जा के देखना कि यहाई कि यहाई भाई भाई पहाईश तुझा नहीं पेचाना नहीं पेचाना नहीं पेचाना मुझे तादेवरना छोड़ोंगा नहीं तो तो मर गया था ना मुझे दो आज पूरे 32 दिन हो गया है मैंने तुझे मारा नहीं मुझे मुझे कुछ मत करना मैंने तुम्हारे सारे अध्मियों को मारा और बचे हुए श्यतानों को भी मार डालूंगा चोड़ दो मुझे मुझे मतमार ख्रहुत अर और रहुकछ जा ढ कर दो जए you छो अ कर दो जए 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 बना बहला कर दो प्रॉद पर प्रॉद चाने दे नहीं प्रॉद प्रूद करे अट्री के लाद हैं और प्रॉप सुष्स इस प्रॉब दूप कर दो हुआ हुआ कौन है यहां प्लीज जबाब दो कौन है यहां कोहीं तो मुझे बताओ कि यह क्या चल रहा है जब करें तुम कमाल हो सच में मैं अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताऊंगा तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया न तो कसम खाके कहता हूं देवदास बन जाऊंगा तक्दीर ने हमें मिलवाया भी तो किस रूप में तुम सोच रही होगी कि मेरा यह हाल हुआ कैसे यह बताने के लिए तुम्हें पूरी कहानी सुनानी होगी की तुम्हें जाती तो अफुम्हें जाती तो बेकिन गिराता तो नहीं चाल्डीर नेकाल करे को करे के pourtant गदने पानी से दोता है तो भाता है तो बदबुवाती है साफ पानी में तेर को था आम को तकलिफ है काम के टाइम में पख भात मार पानी तो यां तो मुझ जल दो बंगा लोगा अ वो है अं पानी में तो आग hypertओ काहता है थो इसक stiff drink the आब तबरीपी या क्यों चाय वाले को परिशान कर रहे हो? अर्ट अपरीपे कोई असा पटेली दिखाता ही चे तेरे को बाद में देखतो हूँ अभे यह क्या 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 थूखने के लिए को यह और जगा नहीं मिली क्या वाली की कार गंडी कर दी क्या चिलम चली है? देखे न माली, जब से आया है मच मची कर रहा है अपन क्या गलत बोला साब? यह दूखन आप कीचे ना काम दंदा एकदम टकाटके एक चाय कितने की, दस रुपे की ना उसमें दो रुपया लेबर, तीन रुपया टोटल खर्चा बोले तो पर गिलास पाच रुपया कमाई और अख़्ा दिन में हजारों गिलास चाय बेशते हो फिर भी आपका ये छोटू गंदे पानी में गिलास धोता है गिलास होट को लगाओ के नाक के बाल चल जाते चलो उसका भी वांदाने ये भजिया तो खाने की चीज़े न इनको तो कम से कम डखके रखने का ना मामू सड़क की सारे धूल मिट्टी इन पेच लगे लिए पहले भजिये का पंदरा रुपय दो फिर डाक्टर को हजारों रुपय दो अपन बोला थोड़ा साफ सपाई रखने का कोई जुरूम किया क्या दो टके के छोकरे की लंबी जबान तो देखो अब भी अगर साइलेंट नहीं हुआ तो पुलिस बुला के हवालात में बंद करवा जूँगा फुटले चल मामो हो आपन धूला है समझा तु पुलिस की बारात मत बुला आपनी बारात रेडी है देखाऊ तेर को ये चाई की नहीं गंदगी की दुकान है ना इसने हाईजीन कैप पहनी है ना भजियों को ठककर रखा है ना नो स्मोकिंग भोड लगाया है और चाई पत्ती में मिलावट है सेले तो जानता है किस की दुकान सील कर रहा है दुकान सील करने से मैं डर जाओंगा क्या मैं टी शॉप ओनर्स यूनियन का लीडर हूं समझा इसी शेहर में मेरी 152 दुकान है तेरे जैसे 36 ओफिसर आय और गए एक घंटे में ये सील उखाड के तेरे मूँपर मारूंगा मैं तेजी तो ये जानकारी देने के लिए धन्यवाद है इसकी 152 दुकानों पर मुझे ताला देखना है पूछे तो बोलना फूट सेफटी डिपार्टमेंट असिस्टेंट कमिशनर जगन का ओडर है किसी का बाप ये सील नहीं हडा सकता तेरे जुप माजुप पिंटर भाई वो नमबर ब्लेट पेंट करने का है बोले तो तेरे कुकाला भीला कर दूँ सर आप एक्या कड़ा गेटप है सर देर से क्यों आयों रास्ते में नेक काम करने के लिए रुग गया था कैसा नेक काम एक एक्सिडेंट हो गया था सर हॉस्पिटल गए थे क्या नई वीडियो बना के फेस्बुक पे फीलिंग साड वाला पोस डाला आपको भी टैग किया है सर यह साइकल और सावान लेकर जल से जल्द ऑफिस में आकर मिलो सर सर वो सर पूरी दुनिया पोस्ट करती है तब तो कुछ नहीं बोलते हैं सर कल चाय की दुकान एक कहां रेट महारनी हैं आज कोई रेट नहीं है बहुत भूक लगई है चलो कोई खाते हैं इससे नहीं भूक लगई हैं दुझे जवाब क्यों नहीं दिया तुमने दो दिन से कुछ नहीं खाया मालिक तो बताओ कहां खाने चलें पास में उनली सांबर करके एक होटल है वहाँ चलें क्या हुं हम यह सेरिय का बहुत फेहमस होटल है सर थेखे न आभी से कितनी भेड लगDER मैं भी रोज इधर ह खाता हूं कोट में तो लहीं हते हैं सर aç हुआ यहां और में खाना लेक्षी आता हूं और पहले पैसे देना ठीक है आज यूपीयाई से देता हूं आज प्लीज आप ऐसे ब्लीड में आएंगे तो मैं कैसे काम कर पाहूंगा आप लोग फिल्द में आईए क्या खुश्ववार रही है सर तूखा तुम लोग अपना अपने लेके आ जाओ रहे हैं सर खाना सूंगने के बाद मैं रुकता नहीं हूँ मैं दूसरे आज से खालूँगा अच्छा हम खाने नहीं आए रेट करने आए सर वाश बेजन बाहर है आप अंदर नहीं आ सकते अभी सॉरी सर दाल गांसली थी सर वो मैं जितना पूछा हो थना बोलो बोल डाला क्या मिला थे उस दाल में पैकेट पर लिखा है साब देसी घीवाली दाल है हम फूट सेफटी ऑफिसर्स हैं जूट मत बोल ओ ऑफिसर हो तब तो सच बोलना ही पड़ेगा जानवरों की चर्वी मिलाते हैं तेस्ट बढ़ता है उसे पबलिक दाल के साथ उंगलियां पीच अब डालती है कितने कमीने हो तुम दाल में चर्वी मिला रहे हो उस होटल को वेजिटेरियन समझके लोग वहाँ खाना खाने आते हैं बे लिखते हो देसी की और मिलाते हो चानवरों की चर्वी क्या यह अखरत नहीं है इसमें गलत क्या है घी आती कहां से मखन में से घी निकलता है भाया सबको पता है गाय के दूद से धही जमाते हैं और फिर उसे मत कर मखन निकालते हैं पर यह बातें तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ेंगी तुम लोग अपना रेड बताओ जेब गरम करो और यहां से चलते बनो मेरी जेब गरम नहीं होती है भेजा करम होता है यह तुने अच्छा नहीं किया अब तुझे हॉस्पिटल भेजता हूँ तुझे भेजने की ज़रत नहीं मैं खुछ जाने वाला हूँ से लेट रुकी दादी सक्सेना सर पड़ो इसकी एक्सपारी डेट क्या है 23.5.1983 यह तो कंपनी खुलने की डेट है सर जो जानकारी ज़रूरी नहीं है वो तो क्लियर है पर एक्सपारी डेट को काटके मिटा दिया गया है इस पैकेट को लेकर आओ मेरे साथ इस ब्रेट की एक्सपारी डेट बताना हां चापा तो आज के ऊपर पढ़ना नहीं आता क्या साफ सफ देखने रहा है तुम्हें पढ़के बता दो मुझे अरे भाई धंदे का टाइम में दिमाग बहुत खराब करो लिखा इस पर जाओ जाके अपना काम करो यह अपना काम ही कर रहे हैं क्या क्या घूर क्या रहा ह हम फूड सेफटी डेपार्टमेंट से आएं साब जी और पैकेट ऐसा ही है तो के बास कहें के पब्लिक को मामू बनाने के लिए एक्सपारी डेट मिटा के ब्रेड बेच रहा है किसी पैकेट पे डेट नहीं है सर सिर्फ ब्रेड ही ऐसी चीज है जिसे घरी मरीज खरीद कर अपना पेड बार सकते हैं और तुम उसे खराब होने के बाद बेच रहे हैं ब्रेड की शेल्फ लाइफ सिर्फ चार दिन की होती है अगर दस दिन बाद कोई खाये ना तो जानते हो उस इंसान का क्या हाल होगा डिमारों के इसी अस्पताल में आएंगे इस केंटीन का धंदा चलेगा है ना वह बात नहीं है साइब केंटीन के कॉंट्रेक्टर का नाम क्या है क्या पूछ रहे हैं मुमें ब्रेड भरिये क्या बोलना वह इस होश्पिटर के ढदीन है सार मुझे इस मैटर में मत पसाओ साब वरना मेरी कुरसी कट जाएगी साब अकेली सिर्फ तेरी कुरसी नहीं कटेगी साब का मतलब बीन साब सक्से ना तुम पहुच गए ना सर आपके कहे मुताबिक फैक्टरी के सामने ही खड़ाओ अगर कोई गाड़ी बहार निकले तो उस पर नज़र रखना सर एक ब्राउन गाड़ी आतो रही है ठीक है उस गाड़ी का पीछा करना शुरू कुछ कहां तक पहुचे सर नौर्ट साइट फ्लाइवर के उपर ठीक है पीछा करते रहो सकसे ना सर गाड़ी शहर से बाहर निकल चुकी है इसका पीछा करता रहा तो कट्निया कुमारी तक ले जाएगा सर ये मुझे कुछ भी हो जाए वो गाड़ी हाथ से नहीं निकलनी चाहिए सर गाड़ी कच्रा पट्टी के अंदर गुज गई है तब तक पीछा कर दे रहो जब तक वो गाड़ी कच्रा ना गिरा दे तक हम सरकारी अफसर होने के बावजूद कच्रा उठाना पट रहा है सर गाड़ी कच्रा गिरा के चली गई सर अलो स्विच ओफ है जहां जाते हैं चार चार चिलाते रहते हैं मगर अपना फोन चार्ज नहीं करते हैं सक्सेना अरे सर मैंने कुछ नहीं बोला मेरे मूझ से निकल गया है सर अब क्या करना है सर कच्रे की तलाश हिलो सर मैं एक ओफिसर हूँ और मैं एक सीनियर ओफिसर जो हुक्म मेरे आका सर यह क्या है अच्छा खासा ड्रम तोड़के फैंक दिया रोग इसमें पानी भानी भरकर रखते हैं हमारे घर में तो राशन रखा जाता है इसमें इसे बेच के दोती नजार तो मिल जाता सर वही तो मैं भी सोच रहा हूँ सक्सेना धूनों यहां कहीं एसा टुकड़ा और है हां सर अरे बाप सर यह ढून रहेंगे फॉर्मलेन कोई फूड कामपनी फॉर्मलेन का क्या करेगी सक्सेना समझ गया सर कटिंग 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 शेयर करेगा सब गया सब गया सब बेजला मैंने अवकुस नहीं बचा यह दार उने मुझे नंगा कर दिया भाई इजट उतर गई है तेरी समाल तेरे कहने से कुछ नहीं होने वाला है इदर से निकल अई तो बोला मैं कटिंग कटिंग बड़े भाई मुझे भी कटिंग में पीनी है 10-10 रुपे काम है आजा आजा कोई बात में आजा आजा चखने पे भी जी एस्टी चोड़ना होता बचा सुन तुझे जी एस्टी के पार में पता है क्या आप ही बता दो ना सामान एवं सेवाओं का कर मतलब मतलब उसने हमको सामान दिया ना और इस सिवा के लिए हम उसे टिप देते है समझा यह यह सामान एवं सेवाओं का कर क्या बढ़िया बता है भाई पबलिक को ऐसे ही समझ में आता है उनीक लेंग्वेज में समझाने का न पर एक बात है शायदात बराबर बटे ना बटे शराब बराबर बटनी चाहिए बल्कुल सर का पैक थोड़ा स्ट्रॉंग बना सकसे न चड़ेगी नहीं तो बताएंगे नहीं तुम कौन हो भाई अभी आगे सर समझाएंगे मैं कौन हुई जाने दो तुम तो खुदको भी नहीं पहचानते माइक्रोबायोलेजी स्टूडेंट हो ना वो भी गोल्ड मेडलिस्ट एक शांदार फूड कंपनी में 75,000 मंतली स्टैलरी चाहते तो किसी अच्छे से होटल में बैट कर पी सकते थे पर तुम ने उस नौकरी को लाद मार दी और एसे छोटे से दारू के अड़े पर कटिंग दारू पीते हुए तो मैं शर्म नी आती मेरे बारे में तुमको कैसे पता शर्म तो आती है सर ऐसी घटिया कंपनी में काम करके शर्म तो आएगी ना महनत और इमानदारी की कोई वैल्यू नहीं है सर सब किताबी बाते हैं उस फेक्टरी में काम करने से अच्छा है क्या करें सर इस बार का बिल भर दूं क्या मैं जो भी बिल है उसे भर दो और इस अड़े को सील कर दो इपर भी रेड हो गई पता ही नहीं चलाए बाप रेबाद इस्क्यूज मी रुख जाईए आप लग कौन है और यहां पर कैसे आए वो तलाब से राइट लेके गोल चकर से लेफ्ट लेके यहां पहुंच गया और बोलूँ फूट सेफटी ओफिसर्स अरे तुझे तो निकाल दिया था ना तू लेके आए इनको हम इसे लाए हैं चलाट सुनिये तो अरे यो जीनियस इधर जैमर लगे है कॉल वाल जाएगा नहीं अलो सर् एलो बोलने से फोन नहीं लगे या प्रभाकर सर् सर बिना बॉस के परमिशिन के आप चेक नहीं कर सकते सकसे ना जब तक दूद में मिलावट की जाज पूरी नहीं हो जाती ना कोई अंदर आएगा ना कोई बाहर जाएगा इस दूद में क्या क्या मिला है इसी प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए ये दूद में मेलमाइन मिलाते है नेक्स्ट दूद को गाड़ा बनाने के लिए इसमें यूरिया भी मिलाया गया है वो भी मैकसिमम लिमिट से डबल मात्रा में है सर नॉर्मली सौ मिली लीटर में सतर मिली गिराम ही अलाउड है पर इसमे तो 200 मजी है सर यूरिया यूरिया तो खेतों में भी नहीं डालना चाहिए और तुम दूद में मिला के और क्या क्या मिला है सर दूद को चिकना मनाने के लिए कॉस्टिक सोडा भी यूज किया है ये क्या दूद में सोडा डाला हुए बेवडे लोग दूद में दारू पियेंगे कॉस्तिक सोडा क्या होता है जबाब दो मुझे डिटरजिंट टॉइलेट और कपड़े दोने में काम आता है वो और तुम जाग बढ़ाने के लिए उसे दूद में डालते हो है ना सर दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करने के लिए तुम ए तुम्हें पतै है फॉर्म।ै का सच क्या होता है लाच को सरने से बचाने के लिए इस कैमिकल को तो सूगना भी का खतरनाक होता है और तुम इससे दूद मैं मिला रहे हो जिसे महसुम बंचे पीते हैं सर, सही माइनों में ये दूद नहीं, स्लो पॉईजन है मारने के बाद भी दूद का इस्तमाल होता है पर तुम लग दूद पिला कर जीते जी लोगों को मार रहे हो पर इन दो कर इन अपादी। झाले! तक कि पास्न झाले! झाले! कब से कम आप तो समझ जोती है मैं चाहता हूँ तुम खुद अपनी हिफाज़त कर बाओ हाजर सारे से बुट सवही सलामत है से ठीक है दस मिनिट में वाचता हूँ सर गुट बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तुमने साबित कर दिया कि तुम कितने काबिल हो जनता तो बस पुलिस लाओ इंफोर्समेंट और इंजिनिरिनिंग डिपार्टमेंट्स के बारे में ही जानती है पर आज तुम्हारी वज़े लोग फूर्सेफ्टी डिपार्टमेंट को भी जाने लगे हैं पहचाने लगे हैं उमीद है तुम्हारे पास सबूत होंगे दिखाता हूं सर इसका नाम सूरच चडड़ा है ट्रेडर्स यूनियन का लीडर और टी शॉप ओनर्स एस्सोसियेशन का प्रेजिडेंट जब हमने इसकी दुकान के टी सैंपल उठा कर चेक किये तो इसकी चाय पती में अफीम मिलाया हुआ पाया गया पर चाय में मिलाने के लिए ओपियम दिनेश वर्मा के सबसे बड़े चाय बागानों का मालिक आम दोर पर टी प्लैंट के दस बारा साल का होने के बाद ही पत्तों में सही ताकत फ्लेवर और टेस्ट आता है मगर इन टी ब्लैंट को दो से तीन सालों में तैयार समझ लिया जाए और पत्तियों को जितना हो सके जल से जल तोड़ लिया जाए तो ताकत फ्लेवर और टेस्ट इन में से कुछ भी नहीं मिलता लोगों को इस बिना स्वाद वाली चाय का आधी बनाने के लिए चाय पत्ती में अफीम मिलाये जाता है सर जिससे पीने से कई तरह की बिमारिया हो सकती है सबसे बड़ा खत्रा अतरीका कैंसर इसका नाम है डैनियल क्लीन वाटर कंपनी का मालिक सब जानते हैं रोज छे लीडर पानी पीने से शरीर की 40,000 बिमारिया ठीक हो सकती है पर जो इंसान इसकी कंपनी का बना क्लीन वाटर पानी पीता है उसे 40 लाग बिमारिया हो सकती है हर इलाके में ऐसे डारेक्ट नल से भरी पानी की बोतलें बेची नहीं जाती है वहीं बिखती हैं जहां लोगों का आना जाना ज्यादा होता है इन बॉटल्स पर लिखा अड्रेस और दूसरी जानकारिया सब जोटी होती है ये है विकी मलहोतरा प्राइवेट और पबलिक सेक सब जानते हैं ज्यादा ओइल हमारी सेहत को नुकसान पहुचाता है पर अगर कोई इसका बनाया तेल इस्तमाल करता है तो उसकी जिंदगी और छोटी हो जाती है क्योंकि इसका जो तेल है वो रिफाइन ओल बिलकोल नहीं है रिसाइकल ओल है अगर इस घटिया तेल को कोई पचास बार भी यूज़ करें तो भी इसका रंग नहीं बदलता हमेशा एकदम ब्रैंड न्यू लगता है और इसकी वज़ा ये है कि इसमें टार मिलाय जाता है इस तेल को एक बार इस्तमाल करने में कोई बुराई नहीं है पर पहली बार सिर्फ फाइस्टार होटल में ही ह होता है और उसके बाद उसका क्या होता ही हमने पता करवाया है और वहां से सीधा भजिय बनाने वाले और चाय बनाने वालों की टप्री पे जाता है सिर्फ कोकिंग ओईली नहीं इसके और भी बड़े-बड़े बिजनस है जैसे पोल्ट रिफांग जो करीब बचाज एकर जमीन पर फैला है किसी चूज़े को बड़ा होने में करीब तीन से चार महीने का टाइम लगता है तब ही ये सेहत मन रह पाते है और इसकी पोल्ट रिफांग में पलने वाली मुर्गियों को कॉलिस्टिन नाम की एंटिबाइटिक एंजेक्शन दिया जाता है जिससे सिर्फ तालिस दिनों में ही इनका वजन बहुत बढ़ जाता है इस अबनॉमल ग्रोथ से इने खाने वाले कई बिमारियों के शिकार होते है खास कर अगर इने छोटी बच्चिया खा ले तो साथ से दस साल की उमर में ही उनका शरीर टाइम से पहले जवान हो जाता है उनके पीरियट की साइकल पर बहुत बुरा असर पड़ता है फिर धीरे धीरे बिमारी बढ़ती जाती है और यूट्रिस कैंसर हो जाता है अगला बिजनेस वो चीज़ जो हर घर की जरूरत है दूद मेरे पास उनके खिलाफ दूद में मिलावट करने के सारे सबूत है और इसलिए मैंने कली उनके सबसे बड़े प्रोड़क्शन प्लांट को सील कर दिया था इतना नई हाइब्रिड केला जो कभी नहीं सरता सेफ पर वैक्स की पॉलिश करके उन्हें चमकाया जाता है स्टीम इडली को प्लास्टिक में पकाते हैं कुत्तो के मीट को मटन बोल कर बेचते हैं और ऐसी सेक्डो चीज़ है आज के समाने में खाकर सेहत बनती नहीं है सर उल्टा खाकर वो खराब होती है इस जहरीले खाने को हम जितना ज्यादा खाएंगे उतनी ही तेजी से हॉस्पिडल जाएंगे अगर इस मिलावट को नहीं रोका तो कैंसर और ज्यादा बढ़ जाएगा और ये कैंसर कोई बिमारी नहीं है बलकि धन्दा है इसलिए मैंने उन जगाओं को सील कर दिया मैं अपने तजर्वे के आधार पर कह रहा हूं जगर मैंने तुम्हारे जैसा इमांदार आफिसर कभी नहीं देखा हम किसी एक को भी बचने नहीं देंगे अच्छा किया तुमने सील कर दिया मैं इन मुझरिमों को कट घरे में खड़ा करूँगा और इनके खिलाफ सक्ट से सक्ट लीगल एक्शन लूँगा सारे के सारे सबूत मेरे हवाले कर दो क्यों सर ताकि सारे सबूत उन्हें लटा दे सिर्फ सूंगे समझ जाता हूँ कि किसी चीज में मिलावट है या नहीं फिर आप तो मेरे सीनियर है आपकी इंसानियत में मिलावट है इतनी सारी फर्म और कमपनी बंद करने के बाद भी मुझे ताजब हो रहा था कि अभी दक आपका कोई फोन नहीं आया उन घलत धंदे वालों ने एक बार भी मुझे रोकने की कोशिश नहीं की तब मुझे अंदाद आ हो गया तुम सब के सब मिले हुए हो आपने सोचा था ये सारे सुबूत आप मुझे से हाथिया लेंगे न मैंने आपको ये वीडियो इसलिए दिखाए कि शायद ये सब देखकर आपके अंदर का सोया हुआ इंसान जाग जाए मगर अब ही आप इस मिलावट के ख़ड़े नहीं होंगे तो आपको भी जेल जाने से कोई नहीं रोक सकता अबे लॉंडे पहले अपने आपको तो बचा ले सब के सब अपना जमीर बेच चुके हो चुबे सोचा पड़ा लिखा ओफिसर है तो लडाई नहीं जानता होगा चाता क्या तू है जमीन खोद के गार दूँगा सारे भेड़ी ये सही जगाए कठा हुए हो अपने आपको सरंडर कर दो मेरे कंपनी में पैर रिखते ही सभी ऑफिसर्स के पैर कापने लगते हैं जानता है क्यों क्योंकि उनकी एक फैमिली होती है पर तू तो आनाथ है इसलिए तेरे अंदर डर नहीं है पर तू हम से डरेगा मैं सिर्फ भगवान से डरता हूँ इसलिए आखरी वार्निंग दे रहा हूँ जर्म कबूल करके मेरे सामने घुटने टेको और सरंडर करो वरना तुम्हारी आने वाली नसल भी वही जहर खाएगी जैसे तुम दूसरों को खिला रहे हो चुपकर हमारी नसले खाएगी नहीं बलकि दूसरों के गले में ठूसेंगी आज तो बस ये कमिश्णर हमारा पिला है कल अदालत और सारे मिनिस्टर हमारी जेब में होंगे सुन ऐसे सबूत हम अपनी जूती की नोक पर रखते है अदालत चाहे तुझे छोड़ दे पर मैंने ये वीडियो हर सोशल साइट पर डाल दिया है जो वाईरिल भी हो चुकी है तेरे प्रोड़क्ट पर जो लोगों को भरोसा था वो मैंने तोड़ दिया ऐसे हजारों वीडियो इंटरनेट पर वाईरिल होते हैं लोग शौक से देखते हैं, forward भी करते हैं, पर follow नहीं करते हैं. अगर तुझे मेरे product के बारे में पता चल गया है, और माना कि तुने मेरे company seal भी कर दी, तो उसी building में मैं एक और company शुरू करूँगा, logo बदल दूँगा, packaging बदल दूँगा, product का color भी बदल दूँगा, advertise भी रुपे जादा देगी, समझे? मैं ऐसा हरकिस होने नहीं दूँगा. जब तक जनता जीप की गुलाम रहेगी, हम फायदे में रहेंगे. तुम कुनाह कर रहे हो, लोगों के खाने में जहर मिलाकर अपनी जेबे भर रहे हो, तुम्हें अपनी जुर्म की सदा मिलनी ही चाहि आज मसालेदार चीज़े खाते हैं. पहले सुबह उठते ही, लोग चाय पीकर खुद को खुशनसीब समझते थे. आज उठते ही अलग-अलग प्रोटीन शेक पीते हैं, और वो भी मेरे बनाए हुए दूद की बाटल में मिलाकर कटक जाते हैं. यही तरक्की है, पहले सिर् पैसे वाले और उनके बच्चे ही दूद पी सकते थे. लेकिन आज, रास्ते का भिखारी भी दस रुपे की दूद की धाली खरीद कर पी सकता है. समाज की जरूरतों को पूरा करने के लिए मिलावट ही सलूशन है. हिंदोस्तान की पॉपिलेशन एक्सो तीस करोड है, सब क शुद्ध चीज़ें देना मुम्किन है क्या? कल तक भूकर मरने वाले आज भर पेट खाकर चैन से सोते हैं. तो बढ़िया खाना खाकर 80 साल के उमरे तक जीना हर एक के बस की बात नहीं है. तो जो उन्हें पसंद है खाने दो उन्हें, और 40 के उमरे में खुशी-खुशी म तुझे हम कब मारेंगे. अब तुझे और तेरी सचाई को कुछल देंगे. बातों में टाइम वेस्ट बत करो मार डालो इसे. कई खाने गपषड़ उन्हें तेरी सोपो प्रेणों थाे उन्हेंड़ रादाए को आर्षण जन्हें प्रादाए को खुशी म्हें हब तेरी तुश. बातों ख़ेगे. झाल खर बोगा को दाओ को दुट है अँड़ ओँश- वख- वब हुए uh छाएगर तूब ऑढ़ फ़ई इँ़ अजया रख भाब अवाँ stripes आजणीयो से जड़ छोड़ो ओटे सुयो सिसनी यह लोग ते हाईगर आलए met था त captured ज 얼굴지 आँ ए हम संन्मुल हो पीड़ो पट्विह पिला एक एया किसे आए जाल देली कलड़ी हूं तुम एक के बाद एक दुश्मन क्यूं मना जा रहे हो? उन्हें लोगों के खाने में जहर मिलाने से रोकना गलत बात है हाँ, ये गलत है, क्यूंकि सब ये बात जानते हैं सब को पता है वो जहर खाते है जहर भी वही देता है और इलाज भी वही करवाता है एक ही इंसान, फिर भी कोई आवाज क्यों नहीं उठाता, क्योंकि सब को अपनी जान प्यारी है, आज सौ लोग आये थे, कल चार सो लोग आएंगे, सब को मारोगे, हाँ मारूंगा, मेरी बात सुनो, वो हमारा पीछा कर रहे थे, अगले स्टेशन पर हत्यार लेकर खड़े ह उनसे, ये जिद छोड़ दो, कोई एक जगा दिखाओ जहाँ पर मिलावट नहीं है, सब को छोड़ दूगा, इस देश में ऐसी कोई जगे नहीं है, देख भाई, अच्छा काम करने के लिए भी चार लोग चाहिए, उन चार को इकठा करने के लिए जो पहल चाहिए, वो मै प्यारी शादी होने वाली है, जियोती के साथ प्यार की जिन्दगी बसर करना, प्यार का वास्ता दे कर कमजोर कर रहे हो, उस लड़की से मैं जितना प्यार करता हूँ नो, उससे कई को ना ज्यादा अपने फर्स से करता हूँ मैं, देखो भाई, मान जाओ, इस रास्ते प तुझे मरना ही होगा अगर मैंने तुझे नहीं मारा तो वो मेरे मीरी बच्चों को मार देंगे मैं तो तभी मर किया जग तुने चाको निकाला वो जनात का माँ और बाप सब तुई तो था बेरे अपने भी चाते हैं कि मैं मर जाओं जब मैं जीते जी किसी चीज में मिलावक का बर्दाष्ट नहीं कर बाया तो अपनी मौत में मिलावक कैसे बर्दाष्ट कर पाऊंगा एक बात याद रखना कि मेरी जिन्दगी और मौत उनके मेरे हादों में नहीं पर उनकी मौत मेरे हादों में ही लिखी हुई है मैं रहूं या ना रहूं मेरा सपना हमेशा जिन्दा रहेगा हेलो कहाँ ठीक है मैं देखता हूँ ओए चल गारी खुमाँ आवा रूप जा के देख जिन्दा है या मर गया पेट्रोल छिडग कर आग लगा दे इसे उसके बाद समंदर में फेग दियो मैं ने अपने सपने को पूरा करने के लिए अपने खुद की जिन्दगी दाओ पे लगा दी है जिन तीन शैतानों ने पैसो के लिए खाने को जहर में बदल दिया था मैंने ही तुम्हारे जरीयों उन्हें उनके करमों की सजा दी थी झाल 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 … एह प्जा घाने तो हम झाष दर्माना कोलरे का आष दर्माना कोलरे कि अप्रुक्ष दो जिए तूख के दिए अप्रुक्त पुरूस आप तुम ही बता जो मैंने किया वो सही था या गलत था तुमने पाप किया तुम किसी की जान कैसे ले सकते हो उन मुझरमों को कानून सजा देगा कानून तो उने छू भी नहीं सकता है जोती तुम मुझे क्यों इस्तिमाल कर रहे हैं हो तुम मैं तो किसी केड़े को भी मारना पाप समझती हो जगन इसलिए तो मैंने तुम्हारा शरी चुना तुम मुझ जैसी हो और मैं तुम जैसा तुम्हारा दिल मेरे जैसा पवित्र है तुम चाहे जो भी कहलो अपने पाप को पुन्य नहीं बना सकते हैं तो क्या चाहती ह जो तुम मुझसे दूर चले जो मुझसे ये तो नहीं हो सकता अभी दो शैतान और बचे हैं जो करना है करो पर प्लीज किसी के खून से मेरे हाथ गंदे मत करो तुम जैसे इंसान को प्यार किया सोच कर भी शर्माती है अब मेरे करीब आने की सोच ना भी मत अगर तुमने मु मेरे बिना वह तुम्हारा सास लेना मुश्किल कर देंगे है है मेरी बात मान लो जोति मुझे छोड़कर मत जाओ करट अरे हिम्पत है तो सामने या जानना चाहते हो मैं कौन हूँ मैं हूँ फूट सेफ्टी ऑफिसर जगान शांत पांटर शांत अगर वो कि इंसान होता तो उसके टुकले टुकले करके उसे जहनलू भेज़ देते पर वो तो एक प्रेदात्मा है उससे उसी के तरीकर से ने पढ़ना होगा और वो मैं जानता हूँ संद्या आज जोदी में समी आई लगता है आज उन्होंने छुट्टी ले लिए एक अंडा कम पड़ी गया क्या जमाना आ गया दुनिया कितनी बदल गई है आज कल के बच्चे तो समझ से ही पर है अब उस जगन को ही देख लो जब वो हमारे घर आया था कैसा ना टकर रहा था एकदम शरीफ एकदम नेक जब थोड़ा सा करीब से देखा एकदम छूठा और मकार निकला उस दिन तो पोल रहा था वो तुमें छोड़ कर और किसी को देखेगा अभी नहीं और अब देखो ज़रा उसको परदेश में नौकरी मिल गई है तुम से जादा उसे तरक्की प् जगन की मौत के बारे में आप से पहले ही मुझे बता चल गया है हलो मैडम प्लीज जल्दी आया है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है सारे बच्चों को एड्मिट करवारा बढ़ गया ऑस्पिटल डॉक्टर भी कुछ बताने से मना कर रही है मुझे जाग निकली सारे बच्चे बेहोश हो गए हे भुपान क्या होगे बेटा एम्पुलेस पुलाओ सब को खाओ प्छास्पिटल में अचानक ही बेहोश हो गए मौत के मुझ में समाई बच्चों को हास्पिटल में अद्मिच किया गया है डॉक्टर्स की एक टीम इमर्जनसी बॉर्ट में उनका इलाज कर रही है उनके मुझाबिक सभी बच्चों की हालत बेहत गंभीर है कि अधिन देखो क्या कर रहे है ठीक दो जाये करें डॉक्टर डेखो इसो क्या हो गया मेरे बच्चों क्या हो गया मेरे बच्चे को मैं अच्छे से बढ़के बड़ा डॉक्टर बनुगा टीचर तभी तो मेरे जैसे आप आईज बच्चों का बहुती बढ़िया इलाज कर पाऊंगा पढ़ाई खत्मों होने के बाद मैं खूब कमाऊंगी तब भी तो मैं दूसरों को खाना खिला पाऊंगी अज की ताजा खबर तिलक नगर के गवर्मेंट हाइज सेकेंडरी स्कूल में दस स्टूडेंस अजानत बेहोश हो गए और पांच की मौत हो गई इस हाद सी की बज़ा थी स्कूल के बाहर मिलने वाली मिलावत वाली आइस्क्रीम हेल्फ मिनिस्टर ने इस पुरी घटा पर अपसूस ज़ताया है और कहा है कि अवरादियों को सजा मिलेगी ये खाबर सुनकर मुझे बहुत ही दुख हुआ स्कूल में सुरक्षा इंतिजाम बहुत ही बढ़िया था लेकिन बच्चे बाहर जाकर आइस्क्रीम वगरा खाते हैं उसकी वज़े से ये घटना घटी है हम मरने वाले बच्चों को पांच लाग और इनकी सरजरी हुई है उन्हें एक लाग का बाता करते है हमारे पत्रकार उसके बहुत है देखा मैडम कितनी असानी से अपनी गलती उन्हें दूसरों पे डाल दी और वो बाहर की आईस्क्रीम खाकर बेहोश नहीं हुए थे लंच्च्रीम में आने वाले अंडों से बेहोश हुए थे जिसने अंडे काई सब एक एक करके बेहोश हुए थे मैडम जिने ने अंडे नहीं काई सब के सब ठीक है इन सभी बच्चों की मौत की असी बज़ाए ये डाक्र जूट बोल रहे है मैडम केसी बदल दिया इनोंने पापा आजाईए आगे आईए और साइन कर दीजिए कोई भी अपने बच्चे की बॉड़ी नहीं ले जाएगा मरने वाला एक भी बच्चा आइस्क्रीम खाकर नहीं मरा वो सब के सब स्कूल में लंच खाकर मरे थे जब तक सच्छाही सामने नियादी हमें लड़ना होगा बेटी आज तक गरीब को इंसाफ मिला है क्या बता सच्छाही के लिए लड़ने से बच्चे वापस आजाएंगे क्या आप कैसी बाते कर रहे हैं आप सवाल नहीं करेंगा तो कौन करेगा बच्चे के कातल को जाने दे आप तो सवाल उठाने को कहती है लेकिन अपना मूप इसे दिखी देखर चला गया इनके दिये पैसे लेने और कागट पर जाहिद करने के अलाबा मेरे पास कोई जा रहा नहीं था वेड़ा इसकी वज़े मिलावट है हम छोटे लोग ऐसे में क्या कर सकते हम सब मजबूर है जोती हमारा काम बच्छों को सिर्फ पढ़ाना लिखाना होता है हम कातलों को सजा नहीं दे सकते कभी नहीं बेटी कि दॉक्टर तुम हुए मैं चार डिग्रियां क्या लेली किसी पर भी उठा लोगी क्या मैं बीबीएस डॉक्टर हूँ और तुम पांचवी की टीचर मैं क्या कर रहा हूं यह मैं तुमसे बहतर जानता हूं उनके घरवाले मान गए तो तुम्हें क्या प्रॉबलम है कर लोगले मैं है कई जार जार जबीभ्वला लगल मुदर तुम्हें कर फांचर में तुम्हें कर लुम्हें में हुआफ स्टुम्हें Daveilah अर्व करें डिलालो थार करें तो, को प्रॉक्षा करें करें रखर से नहां करें है को एफ करें आए लोप सक्राइब खार बत्रा करें उसी दोच्ति करें रा लोगावावार हुआ स्थINA इंडिuk हो देख पर र dedic है र Eliot ख dispos zakos तो nickel हे रखंड हो जो इया और जो पा को करे रखंड हुआ उन्मूald कं़ये ल essay घुझ और स्भशित्य ज Seit खो खवरा है Cory, गिंड उन्म कर दिर मिंदी हो उन्म कि खवरें रिपले मॉप गर है लगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग हाँ यहाँ देखा अब अब जाकार कलीजी में धंटक पहुंचेंगें इसे हमेशा के लिए ठिकाने लगा दो यह काटा भी हट्या तुम्हारे रास्ते से आभ यह आत्मा तुम्हें नहीं जताएगी पर आभी से इतना खोश होने का जरूरत नहीं पुरी आत्मा का खात्मा करना बहुत आसान होता है लेकिन अच्छी आत्मा को खतम करने में वक्त लगता है हम कल सूरज जूबने का बात मैं इसको पूरी तरह से अपने कावु में कर पाएगा अगर इस प्रेत आत्मा को अमेशा के लिए शांत करना चाहते हो तो ये जिस भी शरीर को धोरन करे और तुम से बदला लेने आती है तो उस शरीर को फिनिश करना होगा उसे जला कर उसकी राख गंदे नाले में बहानी होगी तुमने जगन की राख को समंदर में बहा कर सबसे बड़ी खलती की थी इससे वो आत्मा और भी ज़्यादा शुद्ध और ताकत्वर हो गई और तुम से बदला लेने लौट आई अब उस लड़की को लाओ और उसे जला कर उसकी राख को गंदे नाले में बहाना होगा मैंने तुम से पहले ही कह दिया ना कि पॉसिबल नहीं है फिर क्यों पीछा कर रही हो इस लैब रिपोर्ट में अंडो में मिलावट होने की बात लिखी है सर ये सब बेकार है डॉक्टर ने खुद सर्टिफाइ कर दिया है कि मौत आईस क्रीम खाने से वही थी पुलिस ने फाई यार धर्च कर लिया है और उस आईस क्रीम वाले को अरेस्ट भी कर लिया है और हेल्थ मिनिस्टर भी इस पर भयान दे चुके हैं तो भारी इस रिपोर्ट से हम कुछ नहीं उखाड़ सकते और तुम कह रही हो केस लड़ो केस लड़ो किस अधार पर अग अधार अधाव सच्चाई को सामने लाना बस इतना ही ना लाओ रिपोर्ट इस दुनिया में सच्चाई का बस यह अहाल होता है आज दुनिया दुनिया में विल्कडी में भाट रख दम आए यहांग हुआ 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 है लड़की खत्रा क्यों मोल लेती है तेरा आशिक तो मर चुका है ना चुप चाप घर पर बैठ कर उसकी मौक का मातम क्यों नहीं मना थी टीचर तो दिल की अच्छी होती है ना हमें क्यों सता रही है तू मुझे जाने दू तुझे जाने दूं और उसे आने दूं ताकि वो फिर से तांडव मचाए दोनों ने मिलकर नाक में दम कर दिया है चला जाकर तू ने सच कहा था मैं ही गलत सोच रही थी मैं गलत थी कहाओ तूम जागे लोगा जाओ ए बेट लोग से भिगाई से हख ए जाया थैए लोगा है ए है ए एषब Trट कर बेष़् है रहगा जड़ ए झाल का प्रूः American सब को शुद खाना मेले यही सपना था ना तुम्हारा इन्ही की वज़े से पांच महासुम बच्चे बाहरे गए जैकुर प्लीज इन्हें किसी और की जान से मत खेन ले दो इन सब को मौत के गाट उतार दो मार डालो इन्हे आग लगा दे से अब इन्हे और कितनी बार जलाओगे मुझे कर वा कर दो कर दो झूइ घण के ज हुँ हु पारत इस के जञाए चारक से लिक्लिट का येव बित् सुने मत्वहřा पारत आ ढौएाइड़् बाहाँ आद चस मुझे आद पुए खाग talents पॉत थो भाग जो बंघ प्रेट से बचा ले, मुझे लगता ये प्रेट आक्मा मुझे मार के ही दम लेगी प्रेट असे बHI एम्रों को, झाल झाल ले विए किishes बात चाब कर दुरब कि इंड तू कुछ भी कर ले मरेवे को मार नहीं सकता है तू बाक्टर आजाओ बचाओ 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 मुझे छोड़ दो मुझे नहीं मर रहा है मरेगा जरूर मरेगा खाने को जहर बनाने वाले कांत ऐसा ही डर्दनाक होना चाहिए मुझे छोड़ दो जाने दो नहीं जाने दूँगा तू वो दरिंदा है जो पैसो के लिए मा के दूद में भी मिलावट कर दे प्लीज बचाओ सिगरेट के पैकेट पर भी कैंसर की वार्निंग लिखी होती है शराब की बोतल पर भी लिखा होता है ये सेहत को बरबाद कर सकती है आने वाले वक्त में ऐसी वार्निंग डाल, चावल, मसालो, गी तेल और बच्चों के दूद पर ना आए इसलिए मैं आज तुझे खत्म करके रहूंगा तुझे जीने का कोई हग नहीं है शोड़ तो मुझे तुझे से पापियों को मारने के लिए हर जनम में पैदा होंगा मैं तुम जहां जाओगे मुझे अपने साथ पाओगे मैं जन्मों जन्मों तक तुम्हारे साथ चलोगी अब हमें कोई अलग नहीं कर सकता शोड़ ओके झाल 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 मोझा झाल मैं झाल यह मैंन यह मला झाल मैं प्रॉड़ यह इस्ट आप्वाँ अजब